Hello student welcome to the Brain Sharp classes आज अपन पढ़ने वाले हैं क्लास सेवेंथ की math DAV math book chapter number four exponent and powers अपन पढ़ेंगे इसकी worksheet नंबर सिक्स ठीक है? तो क्वेश्चन नंबर वन में आपसे बोला है सिंप्लीफाई इसको सिंप्लीफाई करना है। एक पावर पॉजिटिव है, एक पावर नेगेटिव है। यानी कि यहाँ पर ना तो बेस सेम है, ना पावर सेम है। तो फिर क्या करना पड़ेगा? इसको सेपरेट सोल्व करेंगे। कैसे करेंगे सोल्व देखो, यहाँ लिखा हुआ है फोर की पावर फोर इसको तो अपन लिख देंगे एज दिस फाइव की पावर माइनस फोर है, इसको पहले पॉजिटिव बनाएँगे, उसके लिए क्या करना पड़ेगा इसका? रेसिप्रोकल यानी कि अपन लिखेंगे फाइव की पावर फोर डिवाइड में, ठीक है? तो ये पावर पॉजिटिव बन गई। अब दोनों की पावर क्या हो गई? पॉजिटिव हो गई। तो इसको ओपन करेंगे तो यहाँ लिखेंगे four multiply four multiply four multiply four, कितने टाइम? फोर टाइम। और इसी तरीके से अपन फाइव को भी फोर टाइम मल्टीप्लाई की फॉर्म में लिख देंगे। फोर की पावर फोर का आंसर अपने पास होता है टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, मल्टीप्लाई कर लेंगे। और फाइव की पावर फोर का अपने पास आंसर होता है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, ठीक है? इसी तरीके से सेकंड क्वेश्चन है तो इसमें पावर पॉजिटिव है और इसकी भी पावर टू है और इसकी भी पावर कितनी है? टू है, यानी कि अपन इसको एक साथ लिख सकते हैं इस तरीके से होल पावर टू की फॉर्म में, ठीक है? और इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो यहाँ से कितना आ जाएगा? Minus two by three, whole power कितनी चल रही है अपने पास में? टू, क्योंकि अपने पास में बेस तो सेम नहीं है बट पावर क्या है? सेम है, तो अपन एक साथ होल पावर की फॉर्म में लिख सकते हैं। अब इसको कितने टाइम लिखना है? टू टाइम, यानी कि minus two by three multiply by minus two by three, two two से हो जाएगा प्लस में फोर और थ्री थ्री से हो जाएगा अपने पास में नाइन, ये जी इसका आंसर। थर्ड क्वेश्चन है minus two by three power three है, minus three by five power three है, बेस तो सेम नहीं है बट पावर क्या है? सेम है, तो अपन इसको इस फॉर्मूले से लिखेंगे ए की power m multiply by b की power m is equal to a multiply b की होल पावर एम, यानी कि अगर अपने पास में पावर सेम होती है तो उसको अपन होल पावर के फॉर्म में लिख देंगे। तो यहाँ से क्या लिखेंगे? Minus two by three multiply by minus three by five और होल पावर कितनी लिखेंगे? थ्री। ये माइनस है, माइनस तो बन जाएगा अपने पास में प्लस, ठीक है, और थ्री से थ्री हो जाएगा कैंसिल, क्या बचेगा? Two upon five, two upon five whole power कितनी है? थ्री, टू की पावर थ्री और फाइव की पावर थ्री। सॉल्व करते हैं, क्या लिखेंगे इसको? Two multiply two multiply two upon five multiply five multiply five, two two जा फोर, फोर टू जा एट, इसका आंसर आ जाएगा eight upon one hundred twenty five. Fourth part है इसका, तो इसमें भी वही सेम प्रोसेस, पावर सेम है, ठीक है, बट बेस सेम नहीं है, तो अपन इसको पहले पॉजिटिव में कन्वर्ट कर लेते हैं या फिर बाद में भी कर सकते हैं, ठीक है, बाद में कन्वर्ट कर लेंगे। तो पहले लिख देते हैं इसको वन बाई टू और two by five, whole power कितनी लिखेंगे? माइनस टू, इस फॉर्मूले से, ठीक है, ए की पावर एम, बी की पावर एम, बेस तो क्या है डिफरेंट है बट पावर क्या है सेम, तो अपन एक साथ ब्रैकेट में होल पावर की फॉर्म में लिख सकते हैं।
सॉल्व करते हैं इसको। टू से टू कैंसिल, अपने पास में आएगा answer one upon five power कितनी है? माइनस टू। और पावर को पॉजिटिव पावर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं अपन? रेसिप्रोकल कर देंगे। तो यहाँ से लिखेंगे फाइव अपॉन वन, पावर कितनी हो जाएगी? प्लस में टू। फाइव की पावर टू कितना होता है? ट्वेंटी फाइव, ठीक है, और वन की पावर टू वन आ जाएगा, यानी कि twenty five upon one right answer आ जाएगा अपने पास में ट्वेंटी फाइव। इसी का फिफ्थ पार्ट है माइनस फाइव बाई सिक्स की power four divide minus seven by six की पावर फोर, ठीक है। बेस तो सेम नहीं है बट पावर क्या है? सेम है। तो जिस तरीके से अपन अगर अलग अलग बेस हो और पावर सेम हो तो एक साथ लिख सकते हैं, उसी तरीके से डिवाइड में भी एक फॉर्मूला होता है, क्या? A to the power m divided by b to the power m को अपन लिख सकते हैं a divided by b whole power m. वही प्रोसेस अपन यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे, क्या लिखेंगे? माइनस फाइव अपॉन सिक्स, यहाँ से लिखेंगे पावर फोर है यानी कि इसको एक साथ लिख देंगे divided by minus seven upon six और होल पावर कितने लगा देंगे? फोर। इसके बाद ये लिखा अपन ने माइनस फाइव अपॉन सिक्स, ठीक है। ये minus seven upon six divide में लिखा हुआ है, इसको अपन मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर देंगे और इसका रेसिप्रोकल कर देंगे, तो कितना हो जाएगा? Six upon minus seven, whole power कितनी है? फोर। ये हो जाएगा कैंसिल, ठीक है, नेगेटिव से नेगेटिव कैंसिल, क्या रिमेनिंग रहा अपने पास में? फाइव अपॉन सेवन, पावर कितनी आ जाएगी? फोर। इसका मतलब क्या हुआ? Five multiply five multiply five multiply five, कितने टाइम लिखेंगे? फोर टाइम। सेवन को भी फोर टाइम लिख देंगे मल्टीप्लाई की फॉर्म में। इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फाइव की पावर फोर, आंसर कितना था अपने पास में? सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। और सेवन की पावर फोर को सोल्व करेंगे तो आंसर आएगा two four zero one, two thousand four hundred one. ये आ जाएगा इसका राइट आंसर। इसका लास्ट पार्ट है सिक्स, यहाँ पर लिखा हुआ है minus two by three, power है माइनस फाइव, यहाँ लिखा हुआ है minus three by two, power है माइनस फाइव। बेस तो सेम नहीं है बट पावर क्या है? सेम है। तो इस आइडेंटिटी से अपन इसको क्या करेंगे, एक साथ होल पावर की फॉर्म में लिख देंगे। होल पावर कितने लगा देंगे? माइनस फाइव। अब यहाँ से टू से टू कैंसिल आउट हो गया और थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। तो क्या रिमेनिंग रहा अपने पास में? Minus one multiply by minus one, तो प्लस वन की पावर कितनी आ जाएगी? माइनस फाइव। और वन का रेसिप्रोकल करेंगे तो वापस कितना आ जाएगा? वन आ जाएगा, बट जो पावर है वो क्या बन जाएगी? पॉजिटिव बन जाएगी। इसको कैसे लिखेंगे अपन? इसको लिखेंगे वन अपॉन वन की power minus five upon one लिखेंगे, ठीक है। और फिर उसका रेसिप्रोकल करेंगे तो ये इस तरीके से लिखेंगे इसको पॉजिटिव पावर में, ठीक है। फिर वन की पावर वन को वन तो गया दिस, और वन की पावर जो फाइव है उसको सोल्व करने के बाद में आंसर कितना आएगा? वन, और टोटल आंसर कितना आ जाएगा? वन आ जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? नेक्स्ट है इसका question number second, find the value of x so that, यहाँ पर अपने को एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ठीक है, ताकि ये दोनों क्या हो जाए, इक्वल हो जाए। तो यहाँ पर बेस कितना आ रहा है? माइनस ट्वेल्व, तो इसका बेस कितना बनाना पड़ेगा? माइनस ट्वेल्व।
सिंपल है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? बेस तो क्या है? थ्री और यहाँ पर बेस कितना है? माइनस फोर बट पावर क्या है? सेम है। तो अपन क्या लिखेंगे इसको? Three multiply by minus four की होल पावर टू लिख सकते हैं, क्योंकि दोनों की पावर क्या थी? सेम थी तो अपन ने होल पावर में लिख दिया। थ्री फोर जा होता है अपने पास में माइनस ट्वेल्व पावर लिखी अपने two is equal to minus twelve power कितनी है? Two x is equal to में बेस इक्वल है तो फिर उसकी पावर भी क्या होती है? इक्वल होती है। तो क्या लिखेंगे यहाँ से? On comparing on comparing powers powers को अपन कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है? तो two x is equal to two x की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो इस टू को उधर शिफ्ट करेंगे। अभी टू किसमें? मल्टीप्लाई में। इधर जाने के बाद किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? डिवाइड में। आंसर आ जाएगा वन। ठीक है? इसका सेकंड पार्ट है, यहाँ पर पावर है सिक्स, यहाँ पावर है थ्री, ठीक है? और इसका बेस जो है अलग अलग है, लेकिन बेस कितना रहना है? वन बाई टू। तभी अपन इसको क्या कर सकते हैं? कंपेयर कर सकते हैं। तो इसको सबसे पहले ओपन फॉर्म में लिखेंगे। क्या लिखेंगे इसको? माइनस थ्री बाई टू को सिक्स टाइम लिखना है, यानी कि माइनस थ्री को लिखेंगे पहले तो six time, one two three four five six, ठीक है? और डिवाइडेड बाई टू की पावर सिक्स है, मतलब कि टू को भी कितने टाइम लिखना है? Six time, one two three four five six. अब फोर को लिखना है थ्री टाइम और नाइन को भी लिखना है थ्री टाइम। मल्टीप्लाई में लिखते हैं तो फोर फोर और फोर, इसी तरीके से nine multiply nine multiply nine, इसको अपन ने लिख दिया three time. Is equal to में क्या है? One upon two whole power कितनी चल रही है अपने पास में? थ्री एक्स चल रही है, ठीक है। कैंसिल आउट करते हैं, टू और टू, फोर से एक फोर कैंसिल आउट हो गया, फिर टू और टू, फोर से एक फोर कैंसिल आउट हो गया, अगेन टू एंड टू से फोर कैंसिल आउट हो गया। इसी तरीके से थ्री थ्री या नाइन होता है, एक नाइन कैंसिल, थ्री थ्री या नाइन होता है, second nine cancel, three three या नाइन कैंसिल होता है, तो ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि एल एच एस वाले पार्ट में आपके पास में कुछ भी नहीं बचा अदर देन वन, वन के अलावा कुछ भी रिमेनिंग नहीं है। तो अब जो वन है, वन किसको लिखेंगे अपन? यहाँ पर वन बाई टू की होल पावर अपन जीरो लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अपन ने एक फॉर्मूला पढ़ा है कि a to the power zero का आंसर कितना होता है? वन। बस ए की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। तो जब ए की जगह पावर जीरो का आंसर वन लिख सकते हैं अपन, ठीक है, तो वन के पहले इस पे ए की पावर जीरो भी लिख सकते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पर वन बाई टू आ रहा था, इसीलिए मैंने यहाँ पर वन बाई टू लिखा। अगर यहाँ पे थ्री बाई फोर होता तो यहाँ पे कितना लिखते हैं अपन? थ्री बाई फोर, क्योंकि बेस क्या बनाना? इक्वल। अब बेस इक्वल है तो फिर पावर का कंपेरिजन करेंगे, यानी कि थ्री एक्स किसके इक्वल हो जाएगा? जीरो के इक्वल, और एक्स की वैल्यू हो जाएगी जीरो बाई थ्री, यानी कि एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? जीरो। ये आ जाएगा इसका राइट आंसर।
इसी का थर्ड पार्ट है फोर बाई फाइव की power minus two divided by minus four by five की पावर माइनस टू और वैल्यू आ रही है माइनस वन की पावर थ्री एक्स। तो यहाँ पर बेस तो सेम नहीं है बट पावर क्या है, सेम है, तो इसको अपन सेपरेट एक साथ लिख सकते हैं four upon five divided by minus four upon five, power कितने लिख देंगे minus two is equal to minus one की पावर थ्री एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे डिवाइड का साइन है तो इसको मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करके और लास्ट डिजिट का क्या कर देंगे, रेसिप्रोकल, यानी इसको रिवर्स कर दिया अपन ने। माइनस फोर अपॉन फाइव था तो इसको फाइव अपॉन फोर लिख दिया और पावर कितनी है minus two is equal to minus one की पावर थ्री एक्स। यहाँ से फाइव से फाइव कैंसिल आउट, ठीक है, और ये फोर से ये फोर कैंसिल आउट, तो टोटल आंसर कितना बचा अपने पास में माइनस वन, उसकी पावर कितनी है minus two is equal to minus one की पावर कितनी लिख देंगे अपन थ्री एक्स, ठीक है यहाँ तक। अब इसके बाद में दोनों के बेस सेम है, ठीक है, जब बेस सेम है तो फिर पावर क्या होगी, इक्वल होगी, यानी कि यहाँ से अपन लिख देंगे on comparing power three x is equal to minus two, तो एक्स की वैल्यू जाएगी अपने पास में माइनस टू बाई थ्री, ये आ जाएगा इसका राइट आंसर। इसी का फोर्थ पार्ट है, तो यहाँ पर बेस तो सेम नहीं है बट पावर क्या है, सेम है। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, इसको एक साथ ब्रैकेट में होल पावर की फॉर्म में लिख देंगे पावर थ्री, और जो राइट हैंड साइड पे लिखा हुआ है उसको अपन एज दिस लिख देंगे। इसके बाद नाइन से नाइन कैंसिल आउट और फोर से एट कैंसिल आउट और टू टाइम, यानी कि टू की पावर कितनी मिली अपने को थ्री, और यहाँ से टू की पावर एज दिस वापिस। दोनों के बेस सेम है इक्वल टू में, तो फिर पावर भी क्या होगी, इक्वल होगी। लास्ट में लिख देंगे ऑन कंपेयरिंग पावर, पावर्स का कंपैरिजन कर रहे हैं अपन, ऑन कंपेयरिंग पावर्स, यानी कि थ्री और यहाँ से x is equal to three by six और आंसर आ जाएगा वन बाई टू। थ्री से कैंसिल आउट किया वन टाइम, थ्री से कैंसिल आउट किया टू टाइम। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन इसका fifth, fifteen upon four power three divide five upon four power three is equal to three की पावर एक्स। तो यहाँ पर बेस तो सेम नहीं है बट पावर क्या है, सेम है। तो अपन इस वाले फॉर्मूले से, जैसे कि अपन लिखते हैं ए की power m divided by B की पावर एम, तो इसको अपन एक साथ लिख सकते हैं ए डिवाइडेड बाई बी की होल पावर एम, ठीक है। तो इसको सोल्व करते हैं, क्या लिखेंगे, fifteen upon four divide five upon four whole power अपन लिख देंगे थ्री, क्योंकि पावर क्या थी सेम, तो अपन ने एक साथ होल पावर में कन्वर्ट कर दी, इज इक्वल टू थ्री की पावर एक्स। इसको सोल्व करेंगे तो सबसे पहले लिखेंगे फिफ्टीन अपॉन फोर डिवाइड को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करेंगे तो लास्ट डिजिट का रेसिप्रोकल कर देंगे। फाइव अपॉन फोर लिखा हुआ है तो क्या लिख देंगे इसको फोर अपॉन फाइव पावर थ्री, और जो आर एच एस वाला पार्ट है उसको एज दिस लिख देंगे। फोर से four cancel out one time, five से fifteen cancel out three time, तो इसका जो रिमेनिंग आंसर है वो कितना गया, थ्री की power three is equal to three की पावर एक्स, यहाँ से थ्री और यहाँ से पावर थ्री, ठीक है।
अब दोनों के बेस सेम है इक्वल टू में तो फिर पावर भी क्या होगी? इक्वल होगी। यहाँ लिखेंगे on comparing powers on comparing powers powers को तभी कंपेयर करना है जब उनके बेस क्या होनी चाहिए? सेम होनी चाहिए, ठीक है? अगर बेस सेम नहीं है तो अपन पावर का कंपैरिजन नहीं कर सकते, क्योंकि इक्वल टू में जब बेस सेम होते हैं तभी उनकी पावर क्या होती है? इक्वल होती है, नहीं तो फिर अदरवाइज नहीं होती। तो यहाँ से लिखेंगे x is equal to three इसका डायरेक्ट आंसर मिल गया अपने को, ठीक है? तो इस वीडियो में अपन इसकी worksheet नंबर सिक्स को कंप्लीट किया है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट करके ये बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.